रिक्टेशन 5 सिकंड बाद स्टार्ट होगा रेडी स्टार्ट बहनों सिच्छा संस्थाओं से जब कभी भी मुझे बुलावा आता है तो मैं वहाँ जाने से इनकार नहीं कर पाता क्योंकि सिच्छा संस्थाओं से मेरा आरंभ से ही कुछ न कुछ संबंध रहा है और सिच्छा सास्त्र में भी मेरी पहले से काफी रुच रही है अत एव मुझे जब आपका निमंत्रण मिला मैंने उसे बड़े हर्ष के साथ स्विकार किया और मुझे अत्यांत प्रसनता है कि आज मैं यहां आ सका आप सब बड़ी स्वभाग्य शालिनी हैं कि आप इस कन्या महाविद्यालय में सिच्छा पा रही हैं क्योंकि इस महाविद्यालय का इस राज में अपना एक विसेश महत्व है और इसका इतिहास नारी जागरिती तथा उन्नत का इतिहास है इसकी स्थापना उच आदर्सों को लेकर एवं नारी जागरिती तथा राश्ट्रिय उन्नत की उनीत भावनाओं से प्रेरित होकर आज से बहुत साल पहले एक ऐसे सचे समाज सुधारक के द्वारा हुई थी जिनके हिर्दय में मुख्यतह नारी जाती के प्रती विशेश गवरव और महान आदर था आप सबको मालूम ही होगा कि हमारे देश में दो प्रकार की सिच्छा संसताएं विद्यमान हैं एक तो वे जो अंग्रेजी सासकों द्वारा अपने उद्देश्यों की पूर्ती के लिए स्थापित की गई थी और दूसरी वे जो स्वतंत्र रूप से राष्ट प्रेमियों द्वारा राष्ट्रिय भावनाओं से उत्प्रोत होकर अपने देश की संस्कृत एवंग सभ्यता को पुनर जिवित एवंग पुनर इस्थापित करने के उद्देश से इस्थापित की गई थी आपका यह कन्या महाविद्याले भी लगभग इन्हीं पवित्र भावनाओं से प्रेरित होकर बहुत साल पहले स्थापित किया गया था और आपके लिए यह बड़े स्वभाग की बात है कि आप में से कुछ आज इस विद्याले में अपनी सिच्छा समात कर जीवन के कारशेत्र में प्रवेश करने जा रही है उच्छ सिच्छा प्राप्ती की उपाधी जो आपको मिल चुकी है आपकी एक अमूल निधी है जिससे आपकी गुरुता और भी बढ़ती है आप में से जो आज प्रमाड पत्र लेकर जा रही है वे इस विद्याले के सिमित दारे में से निकल कर जीवन के विशाल प्रांगण में करमठ कारशेत्र में प्रवेश कर रही है आपके कंधों पर जीवन का महत्तपूण उत्तरदायत्व है और मुझे पूरा भरोसा है कि आप अपनी सिच्छा और अनुभव के बल और आधार पर उसे योग्यता पुरुवक संभाल सकने में सफल हो सकेंगी अब तक आपका विद्यार्थी जीवन रहा अब आगे आपका विवहारिक एवंग क्रियात्मक जीवन रहेगा और आपको अपने जीवन के कारशेत्र में अनेक समस्याओं का सामना करते हुए आगे बढ़ना है मुझे आसा है कि आपने यहां जो सिच्छा दिच्छा ग्रहन की उससे आप सकती और इस्फूर्ती ग्रहन कर स्वतंत्र देश की दायत्वपूर्ण नागरिकाओं की भाती उसे निबाह सकेंगी यह सब आपके लिए तभी संभव होगा जब आप यह भली भाती समझ लेंगी कि आपको अपने जीवन में क्या करना है आप सब यह भली भाती जानती ही होंगी कि प्राचीन काल में हमारे देश में इस्त्रियों का कितना महत्तपूर्ण व उत्कृष्ट स्थान रहा है